जैहिंद दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें, मैं और नई आडियो बुक लाता रहूंगा, तो चलिए, सुनते हैं यह कहानी, द्वितिये खंड. 11. जनक और शतानंद के आमरवाटिका में प्रवेश करते ही, पुनरवसु ने उन्हें सूचना दी कि गुरू उन्हें मिलने के लिए प्रस्तुत बैठे हैं, वह उनकी अगवानी करता हुआ विश्वामित्र तक ले गया, दोनों ने जुक कर गुरू विश्वामित्र का अभ पार्थिव, सुन्दर, तेजस्वी, पुष्ट और वीर, उनके शरीर, सामान्य आर्य राजकुमारों के समान, कोमल, भद्दे आकार वाले तथा चर्बी से लदे हुए नहीं थे, इन दोनों के शरीरों ने विलास में नहीं परिश्रम तथा शस्त्रभ्यास में आकार ग्र ऐसे ही तो एक राजकुमार की खोज थी सीरध्वज को अपनी वीर्यशुल का पुत्री सीता के लिए, पर क्या सीता के विवाह का प्रस्ताव राम मान जाएंगे और फिर अब तो बीच में शिव धनुप संचालन का प्रतिबंध भी था, क्या ये ही समराट दशरत के राज कुमार राम और लक्षमन है, सीरध्वज विश्वामित्र की ओर उन्मुख हुए, हां राजन, ये ही दाशरत ही राम और लक्षमन है, इनके आने के पूर्व ही इनके यश की सुगंध जनकपुर पहुँच चुकी है आरपिवर, सीरध्वज अत्यंत नम्रस्वर में बोले यदि अपने मन की बात कहूँ, तो आपके जनकपुर आने से तो मैं धन्य हुआ ही हूँ, विशेश रूप से राम और लक्षमन का जनकपुर में स्वागत करते हुए, मैं अपूर्व आनंद का अनुभव कर रहा हूँ आरपिवर, इन राजकुमारों के जनकपुर आगमन को मैं शुभ मानू, विश्वामित्र ने अपनी मर्यादा की सीमा को लांख कर उनमुक्त अटहास किया, आशंकाओं से पीडित और व्यथित न रहो सीरध्वज, राम नए युग का पुरुष है, पूर्व ग्रहों से मुक्त हो, राम का आगमन सदा शुभ होता है, क्यों शतानंद, शतानंद के चहरे पर कृतज्यता, उल्लास और करुणा के भाव पुंजी भूत हो गए, बोले, ब्रह्मर्शे, मैं क्या कहूँ, मेरी समझ में नहीं आता, मैं तो इस चमतकार से चमतकृत हूँ, ऐसा अदभुत कर्म और ऐसा अदभुत पुरुष, मैंने पहले कभी नहीं देखा, फिर इनका वै देखकर और भी विस्मित हो जाता हूँ, कुमार वै और ऐसा चमतकार, राज पुरोहित, लक्षमन बोले, ऐसे अनेक चमतकार और होंगे, भाईया राम सचमुच अदभुत है, मेरी मा कहती है, लक्षमन, अपना प्रचार विभाग बंद करो, राम ने सने भरे स्वर में डाटा, गुरुहन से, सौमित्र ठीक कहते है, राम सचमुच अदभुत पुरुष है, शतानंद विस्मय से राम की ओर देखते रहे, और फिर, जैसे अपने आप से ही बोले, सोचता हूँ, मा को अपने सम्मुख देखकर पिताजी को कैसा ल फिर बोले, तो भया राम से बोले, राम, आज सचमुझ ही राजनीतिक सत्ता पर आर्शी सत्ता की विजय हुई है, एक आर्शी ने इंद्र को शाप देकर भी अपनी पत्नी को निश कलंक वापस प्राप्त किया है, रागव, यदि तुम्हारा जन्म कुछ पहले हुआ होता तो आर्पियों को इतना तपना नहीं पड़ता, राम की प्रशंसा का एक-एक शब्द लक्ष्मन को स्मरण रहता है, गुरु मुस्कुराए, और प्रशंसा का अवसर वे किसी और को देना नहीं चाहते, लक्ष्मन अपना जीवन चरितार्थ कर रहे हैं, शतानंद के मुख से उच्छवास निकल गया, अच्छा आर्शिवर, अब अनुमती दें, सीरध्वज बोले, कल प्राथा राजप्रासाद में इन दोनों राजकुमारों तथा ब्रह्मचारियों के साथ दर्शन देने की कृपा करें, अवश्य समराठ, विश्वामित्र ने उत्तर दिया, कि मैं एक विशिष्ट कारे से जनकपुर में उपस्थित हुआ हूँ, सीरध्वज सचेत हो गए, वे तो कब से इस वाक्य की प्रतीक्षा में थे, विश्वामित्र राम और लक्ष्मन को अकारण ही जनकपुर नहीं लाए हैं, आदेश दें आरपिवर, राजन, राम तुम्ह मी सीरध्वज भी, मन ही मन, प्रसन्नता और अप्रसन्नता, उत्फुल्लता और विपन्नता के द्वंद्व में ग्रस्त हो गए थे, बुद्धी कहां कहां की कुलाचें भर रही थी, कितने ही सूत्र वे अपनी कलपना से जोड़ चुके थे, किन्तु निश्चित बात तो भ मिथिला और अयोध्या में मैत्री हो जाए, तभी तो उन्होंने शिवधनुष की बात उठाई है, क्या वे नहीं जानते कि सीता वीरिशुल का घोशित हो चुकी है, उनको जानना ही चाहिए, शिवधनुष संबंधी सूचना के माध्यम से क्या विश्वमित्र ने अपनी और राम की इच्छा प्रकट की है, पर सीरध्वज की इच्छा क्या है, सीरध्वज की इच्छा मन कहीं पीड़ा से भर आया, अब सीरध्वज की क्या इच्छा, जब उनकी इच्छा थी, तब स्वीकार योग्य कोई साधारण सा आर्य राजकुमार नहीं आया, और आज ज जब सीरध्वज ने अपनी इच्छा शिवधनुष के अधीन कर दी है, तो स्वयम राम चलकर जनक पुरा गए हैं। ओह सीरध्वज, तेरा भाग्य! अब यदि राम शिवधनुष संचालित ना कर सके, तो इच्छा के होते हुए भी सीरध्वज क्या कर सकेंगे? अपना ही सही, पर प्रण तोड़ने की शक्ति उनमें नहीं है। इसे कौन छोड़ गया है यहां? कोई सूचना नहीं, जानने का कोई स्त्रोत भी नहीं. इस समय बच्ची धर्ती की गोद में पड़ी है, उसी की पुत्री है, और कोई नहीं है उसका. राजा ज्या से बच्ची उठा ली जाती है. राजा को खेत में हल जोतने की प्रथा बच्ची के पालन पोशन की कोई न कोई व्यवस्था करनी होगी. किसका दाइत्व है यह? माता पिता का. किन्तु यदि माता पिता संतान को इस प्रकार खुले खेत में छोड़ जाएं, तो… पर क्यों छोड़ गए माता पिता? उन्हें अपनी संतान से प्यार नहीं. वह कौन सी मजबूरी थी? कोई भी मजबूरी रही हो. ऐसी मजबूरी के लिए उत्तरदाई कौन है? देश का राजा. हाँ, देश का राजा. जिस देश के माता पिता अपनी किसी मजबूरी के कार माता पिता ने, बच्ची को यहां छोड़ गए, राजा को अपने दायत्व का बोध तो हो, अब राजा अपना दायत्व पूरा करे, वह इस बच्ची का पालन पोशन करे, बच्ची, राजा श्रे में पलने के लिए राजप्रासाद में आ गई, पर सी रध्वज, समराठ ही नहीं, एक व्यक्ती भी था, उस व्यक्ती के वक्ष में पिता का हृदय था, संतान के अभाव में पिता का हृदय भूखा था, सीता राजा श्रे में पलने वाली भूमी पुत्री थी, राजा भूमी पती होता है, भूमी पुत्री का पिता सी रध्वज ही हो सकता था, सी र सीरध्वज ने बच्ची को हिरदय से लगा लिया. मेरी बच्ची सीता सुनैना की गोद में डाल दी गई. सीता समराट सीरध्वज जनक की राजकुमारी थी. वह राजसी संसकारों में पल रही थी. किन्तु साथ ही वह व्यक्ती सीरध्वज की पुत्री भी थी. पिता पुत्री एक दूसरे को अच्छी तरह समझते थे. सीता युवावस्था की ओर बढ़ रही थी. सीरध्वज उसके योग्यवर के लिए आर्य राजपरिवारों में द्रिष्टी दोड़ा रहे थे. किन्तु सब जगह सीता के कुल को लेकर उसके जन्म के संबंध में संदेह थे, आशंकाएं थी, लांचन थे. सीता असाधारन रूपवती थी, उसके रूप की सब और चर्चा थी. अनेक पुरुष उसे पाने के लिए इच्छुक थे. किन्तु न तो वे पिता सीरध्वज को स्वीकार्य थे, न सम्राठ जनक को. उनमें से किसी से संबंध जोडने पर सम्राठ का अहम आहत होता था, और कहीं पिता का मन पीडित होता था. किसी अकांक्षी की आयू अनुकूल नहीं थी, किसी की पहले से ही 150 राणिया थी, और वह उनमें एक संख्या की व्रिध्ध करना चाहता था. कहीं रूप नहीं, कहीं गुण नहीं, सीरध्वज परिशान थे, और अब आये हो तुम राम. सीरध्वज क्या करें? शिवधनुप के प्रतिबंध को बीच में लाकर वे अपनी पुत्री को राम जैसे योग्यवर से वन्चित तो नहीं कर रहे? सीता की क्या इच्छा है? उन्हें सीता से भी बात कर लेनी चाहिए. अगर आपको ये उन्डियोबुक सुननी है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स एड़ करें.